हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। ChinuGungun Ki Rasoi में आप सभी का स्वागत है। आज ChinuGungun Ki Rasoi में बन रही है bafla bati और साथ में बनाएंगे हम दाल भी। बाफला बाटी कुछ अलग तरीके से बनती हैं, इन्हें हम पानी में पहले उबालते हैं। बाफला बाटी की हम रेसिपी देखेंगे आज यहाँ पे कि किस तरह बनती हैं। और मैंने बनाई है साथ में दाल, जो भी हम मैंने बनाई है मूंग की दाल। आज बाफला बाटी के साथ बनी है मूंग की दाल तड़के वाली। इसके लिए सबसे पहले मैंने ली है मूंग वाली दाल और ये बाटियाँ हमने आठ दस लोगों के लिए बनाई है, इसलिए आठ नौ मुट्ठी मैंने दाल ले ली है। और उस दाल को मैं अब धो लूँगी, वॉश कर लूँगी। नौ मुट्ठी कम से कम मैंने दाल ली है और इसको अच्छी तरह से धो लूँगी। आप देखते हो मैंने धो लाई हूँ इनको धो के। और मैंने कुकर में पानी चढ़ा दिया था, कुकर में मैं डाल दूँगी दाल। मैंने डाल दी कुकर में दाल। दाल डालने के बाद डालूंगी मैं इसमें नमक। दो चम्मच मैंने इसमें नमक डाला है। और अब मैं इसमें डाल दूंगी हल्दी। एक चम्मच मैंने हल्दी डाल दी है। और हल्दी डालने के बाद अब मैं इसको थोड़ा सा मिला के और इसको ढक्कन बंद कर दूंगी। इसमें तीन चार सीटी आने दूंगी। जब तक सीटी आती है जब तक मैं इसमें आटा लगा लूँगी। मैंने ले लिया है आटा और इसमें लिए है दो कटोरी सूजी। दो कटोरी सूजी लेने के बाद मैंने लिया है एक कटोरी बेसन डाल दिया है इसमें। और अब मैंने डाल दी है दो चम्मच नमक डाला है इसमें, दो चम्मच के समथिंग नमक डाल दिया है। एक चम्मच मैंने इसमें अजवाइन डाली है, एक चम्मच इसमें मीठा सोडा डाला है और एक चम्मच डाली है इसमें मैंने हल्दी। आप चाहो तो इसमें कस्तूरी मेथी भी डाल सकते हो। और मैंने उन सबको मिला दिया है। मिलाने के बाद मैंने डाल दिया है इसमें घी। घी डालने के बाद मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। इस तरह से हाथ से इसको मिक्स कर लेना है और अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा तो इस तरह से आटा हो जाएगा। मिक्स होने के बाद में मैं अच्छी तरह से हाथ से मिसल मिसल के सर को मिक्स करके और अब मैं इसका आटा लगाऊंगी। आ, पानी डाल के मैं इसको आटा लगाए लगा लूँगी। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमें इसका आटा लगाना है, आटे का डो तैयार करना है। लेकिन आटा हमें टाइट लगाना है, सॉफ्ट नहीं लगाना है। आटा हमारा लग चुका है, आप देख सकते हैं कितना टाइट आटा है। ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है तो ज़्यादा बिल्कुल टाइट भी नहीं है। इस तरह से आटा हमें लगाना है और हम बनाएंगे बाटी। बाटी की इस तरह से शेप देनी है। आप देख सकते हैं किस तरह से हाथों से मैं सब शेप दे रही हूँ। इस तरह से आप भी इसकी शेप दे सकते हैं। और बीच में इस तरह से अंगूठा लगा के और बाटी बना सकते हैं। एक और बाटी बता देती हूँ कि मैं इस तरह से बाटी बनानी है। ये देखिए, इस तरह से हमें सारी बाटियाँ बना के तैयार कर लेनी है। मैंने सारी बाटियों को बना के तैयार कर लिया है और एक गैस पे मैंने चढ़ा दिया था भगोने में पानी। पानी हमारा गर्म हो गया है। जब हम बाटी डाल देंगे, पानी गर्म होने के बाद ही बाटी डालनी है, ठंडे पानी में बाटी नहीं डालनी है, इस बात का ध्यान रखना है। मैंने सारी बाटियाँ इसमें डाल दी है और डालने के बाद मैं पाँच मिनट बाद इनको उबलने दूँगी, उसके बाद मैं चलाऊँगी इसको। इस तरह से हमें चला देना है इनको। चलाने में थोड़ा तरीके से चलाएं जिससे ये टूटे नहीं और जैसे ही ये गर्म होएंगी तो ऊपर उठ के आ जाएंगी, ये तैरने लगेंगी हमारी बाटियाँ। इस तरह से चलाएं कि बाटियाँ टूटे नहीं, इनको बीच बीच में चलाते रहें। कम से कम पंद्रह बीस मिनट बाटियों को उबलने दें। कम से कम बीस मिनट तो बाटी उबलनी ही चाहिए और इस तरह से बीच में इनको चलाते भी रहें। और अब बाटी हमारी उबल चुकी है तो मैं एक एक करके सारी बाटियों को निकाल लूँगी। मैंने सारी बाटियों को निकाल लिया है, आप देख सकते हैं। और जब तक बाटियाँ ठंडी होती है तब तक मैं दाल दाल में तड़का लगा लेती हूँ। मैंने कुकर खोल लिया है, हम देखते हैं कि दाल हमारी घुट चुकी है, अच्छी तरह से मिक्स हो गई है, आप देख सकते हैं। और अब मैं तड़का लगाने की तैयारी करूँगी। इसके लिए मैंने कढ़ाई में डाला है तेल। तेल डालने के बाद जैसे ही तेल गर्म होगा मैं इसमें डाल दूँगी जीरा। जीरा डालने के बाद मैं डालूँगी इसमें थोड़ी एक दो सूखी मिर्ची डाल देंगे। सूखी मिर्ची तड़के में हम डालते हैं तो दाल का टेस्ट ही चेंज हो जाता है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और अब मैंने डाल दी है एक चम्मच हींग। हींग डालने के बाद मैं डालूँगी इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद मैं डालूँगी इसमें एक प्याज और दो हरी मिर्ची काट के मैंने रखी थी, वो मैंने डाल दी है इसमें। डालने के बाद मैं इसको अच्छे से पका लूँगी, गोल्डन फ्राई होने दूँगी जब तक मैं उसके बाद डालूँगी मैं एक टमाटर। टमाटर डालने के बाद इसको अच्छी तरह से तेल में फ्राई होने देंगे, अच्छी तरह से मिक्स होने देंगे टमाटर को। उसके बाद हम डालेंगे इसमें मसाला। मैंने इसमें डाली है दो चम्मच मिर्ची और इसमें डालूँगी दो चम्मच धनिया, क्योंकि मैं पहले से ही नमक और हल्दी दाल में डाल चुकी हूँ, तो अब हम इसमें मिर्ची और धनिया ही डालेंगे। और अब इसको हम पका लेंगे अच्छी तरह से मसाले को। और इसमें हम थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे, इससे मसाला अच्छा पकता है। तेल में थोड़ा मसाला इतना अच्छा पकता नहीं है, तो हम थोड़ा सा पानी डाल के अच्छी तरह मसाले को पकने देंगे। तेल छोड़ दे मसाले, आप देख सकते हो। उसी बाद उसके बाद में हमें इसको दाल में डालना है। अब मैं इसको दाल में डाल दूंगी। आप देख सकते हो कि मैंने सारा मसाला दाल में डाल दिया है। दाल में हमारा तड़का लग चुका है दाल में। अब मैं इसको दाल को चला दूंगी अच्छी तरह से।
दाल हमारी बनके रेडी हो चुकी है। अब हम बाटियों को भी देख लेते हैं। अब बाटियाँ हमारी सूख चुकी हैं। अब इनको ओवन में हम सेकेंगे। सूखने के बाद हम सेकेंगे ओवन में। ओवन मैंने रख दिया है बाटी सेकने के लिए और अब सारी बाटियों को मैं एक एक करके इस पर रख दूँगी। सारी बाटियाँ मैंने इसमें रख दी है और अब जैसे ही सिकती जाएंगी हम इनको पलटते जाएंगे। बीच में से सारी बाटियाँ पहले ज़्यादा सिक जाती हैं क्योंकि बीच में आँच ज़्यादा लगती हैं, तो हम बीच में पलटेंगे पहले। जैसे जैसे सिकती जाएंगी हम पलटते जाएंगे। अगर बीच की सिक दी सिक जाती हैं तो हम साइडों के बीच में रख देते हैं। बीच की सिक गई है तो हम मैं साइडों की साइड बीच की साइड में हटा देंगे और साइड की बीच में रख देंगे ताकि वो भी सिक जाएं। इस तरह से हमें सारी बाटियों को सेक लेना है। पाँच मिनट के लिए मैं ढक के ढक के भी इनको पकाऊंगी और अच्छी तरह से हमारी बाटी आप देख सकते हो कितनी अच्छी सिक गई है, सिकने में भी अच्छी लग रही है। और इस तरह से कपड़े से फोड़ के हमें घी में डालना है क्योंकि गर्म होती हैं तो हाथ से हम फोड़ नहीं सकते। इस तरह से मैंने फोड़ फोड़ के बाटियों को घी में डाल दिया है। चार बाटी मैंने घी में डाल दी है और अब मैं इनको निकाल लूँगी। और हमारी दाल और बाटी बनके रेडी है। आप देख सकते हो कि दाल बाटी हमारी कितनी अच्छी बनी है।